हलो बच्चो आज हम लोग क्लास फोर में जो सेकंड चेप्टर माई टित स्टार्ट किये थे उसका लेक्चर नंबर थिरी लेकर कर आए हम लोग इस लेशन में अपने दातों के बारे में पढ़ रहे थे और उसमें हम लोगों ने पढ़ा था कि तीत हमारे मुह में लगभग 32 दात होते हैं 16 लोवर जौमे और 16 अपर जौमे दातों को हमने चार हिस्सों में बाटा था इनसाइजर, केनाइन, प्री मोलर और मोलर इनसाइजर जो चार दात सामने आपको दिखाई देता है नीचे और उपर मतलब चार और चार आठ उसे हम इनसाइजर कहते हैं ये दात काफी तेज धारदार होते हैं ये भोजन को काटने में मदद करते हैं इनके बगल में दो दाथ नीचे और दो दाथ ऊपर है मतलब चार दाथ तो उन्हें हम केनाईन कहते हैं वो नुकीले होते हैं वो भोजन को फाड़ने में मदद करते हैं उसके बाद उनके बगल में दो दो चार दो दो चार मतलब चार नीचे और चार आठ प्री मोलर हैं वो चोड़े दाथ होते हैं वो भोजन को चबाने में मदद करते हैं उसके बाद लास्ट का तीन दाथ तीन दाथ ऊपर में भी तीन और तीन मतलब छे नीचे और छे उपर बारह दाथ इन्हें हम मोलर कहते हैं यह सबसे ज़ादा चौड़े होते हैं यह भी भोजन को ज़ादा चबाने में मदद करते हैं इनसाइजर केनाइन प्री मोलर मोल इनसाइजर काटने में हिल्प करता है केनाइन फाडने में हिल्प करता है प्री मोलर और मोलर चबाने में हिल्प करता है तो अलग-अलग दांतों की अलग-अलग प्रकिरियाएं हैं जो हमारे जो हमारे शरीर जो हमें भोजन को चबाने में मदद करते हैं और दातों की वज़ा से आप जो बोलते हैं वो साफ साफ आवाज भी निकलती है यानि बोलने में भी दांत आपको काफी हेल्प करता है तो चार तरह का दाथ हम लोग कल पढ़े थे उसमें हम दाथ की बनावट के बारे में बात किये थे कि दाथ का जो उपरी हिस्सा आपको दिखाई देता है उसे हम कराउन कहते हैं यह बहुत ही हाड मेटेरियल से बना होता है जिसे इनेमल कहा जाता है बहुत हाड होता ह उसके बाद दात की जड़े, रूट जो दात का है वो नीचे जाकर के जबडे की हड़ी में फसा हुआ रहता है और एक material होता है जो दात के रूट और जबडे की हड़ी को जोड़ करके रखता है उसको cementum कहा जाता है वो भी हड़ी की तरह होता है और दात की अगल बगल का जो मांस पेशी आपको दिखाई देता है मांस उसे हम गंस कहते हैं मसूडा कहते हैं और दातों और मसूडों में भी पतली नसे होती है खुन की नसे और नर्व होती है इसी वज़ा से दातों में भी आपको दर्द का एहसास या किसी भी चीज का सेंसेशन ठंडा या गर्म का एहसास आपको होता है है न आज हम लोगों का टॉपीक है Why doomedнить के आथिर हम लोगों का जो दान् सड़ता क्यों है आप देखते हों कि क्या बच्चे हैं या फिस बहूत किसी वी उम्र कर इंसानका दाँस्ट जाता है थे दाथ दांट लोगों की है इस तुर्म समस्ते हैं जिसको हम लोगी चोटे चोटे जीव होते हैं जो हमने नुगसान पहुचाते हैं जर्म से वजह से जैसे लगी जो फैली दो his यह फैली हुए भी यह यह फ्यहतोर इसे कितने बिमारी फैल रहि Hud जूह से हमें नुक्सान है जर्म हमें बहुत तरीकों से पहुंचाते हैं जरूँ की वदा से हमें अभी तर्हा की बीमारियां होती ऐसे बहुत तरह के जर्म्स होते हैं जर्म्स को मोग के हम दिखाई नहीं कुछ फञर데 Ariel कुछ ऐसे होते हैं जो हमारे मूह में भी पाए जाते हैं हर टाइम जब और कुछ खानना हमारा होोसाम कोई चीज खाते हैं तो खाने के लिए आपके दान उस budget भाड़ने और चबाने में मदद करता है तो खाना का कुछ शसा आपके दांतों बीच में फसा हुआ रहा जाता है कि सुबह और मात खाने के बाद हमेशा ब्रस करके सोना चाहिए क्योंकि दातों आप यह नितर भूँ अगर इंगहिए प्रस में בसे लिए आपD colors में ओं कर नेकल जाएगा धन ही कि तो प्रेद्टे वारी युदिड था यि यकार आप बतलब कि आपके मुँढ में मौजूद जो जन ज खाना खाए और खाना आपके दांतों में फंसा रह गया तो के खाना में बहुत तरह के nutrition होते हैं जिसे आपके खाना में carbohydrate है protein है fat हैature है fat है Vince है तो carbohydrate जो है वह दो तरह हएन सूगर और इस उचवारे माजूद है उस उस खाना में मौझूद कार्बो हाईड्रेट में मौझूद सूगर को अगोरे शोगर को अगर कें करता है छता नाम आगे चलासेज में भाता है आगल के बारे महां पढ़िए कश्थ Saline तो एक तरह का प्रोडियूस करता है कौन जर्म कहां जो मुँम्हें मौते हैं क्यों कि आपके दातों के बीच में भोजन फसा हुआ है उसपे जो सूघर मौजूद उसको खाता है और उसको खाने के बाद रुखताए और यह अपके दातों को नुक्सान पहुंचाता है यह जो एक्षिट को नुग्सान पहुंशाता है इससे आपके जो आण है उन दातों में हलका हो जाता है जिसको हमलों कवी थी कढ़ते हैं क्या वोलते हैं लुड़ी आरपने देहाती भाशाम्हीं हम लोग कहते हैं कि दात में खुणला हो गया है या नि्यृट में होल हो गया छेद हो गया है इसको क्याविटी बोलते हैं और दिस इस दरीजन वाइव यू मस्ट नॉट ड्रिंक एनिफिंग एक्सेप्ट वाटर आफ्टर यू ब्रश यो टीथ नाइट इसलिए कहा जाता है कि जब आप रात में खाना पीना खा ले और ब्रश करने के बा जब फस जाएगा तो आपके मुँव में मौझूद जो माइक्रो ऑर्गनिस्म जो जर्म से है उसमें कार्बो हाइट्रेट जो मौझूद है उसके सुगर को खाएगा और सुगर को खाएगा तो उससे एक एसीड प्रोडियूस होगा एसीड निकलेगा और उस एसीड से आपके नर्ज डैमेज हो जाएंगे आप कोई भी ठंडा गरम तीता मीठा कुछ भी खाएंगे तो आपको दर्द होगा है ना आगे देखते हैं और आपके दातों में फसा हुआ जो भोजन है अगर आपके मुह में मौझूद जो जम्स है वो जम्स उस भोजन को खाने लगेंगे उस भोजन में मौझूद कार्बो हाइड्रेट को खाने लगेंगे कार्गो हाइडरेट में सूगर सूगर को वो खाने लगेंगे तो एक एसीड प्रोड्यूस करेंगे और उस एसीड से आपके दांत को नुकसान पहुँचेगा क्या नुकसान पहुँचेगा तो उस एसीड से आपके दांतों में छेद हो जाएगा और छेद हो जाएगा उस छेद को हम कैविटी कहते हैं और कैविटी से काफी दर्द होता है , जब हो जाएगा तो धिरे धिरे वो दान्त आपको चड़ने लगेगा सड़ करके पुरी तरह से गिर जाएगा और cavity का कोई इलाज नहीं है, permanently इलाज नहीं है, cavity अगर खुडला हो जाता है तो दांत को उखडवा दिया जाता है, कबरवा दिया जाता है, दांत को निकलवा दिया जाता है, क्योंकि उसमें मसाला वेगरा भरते हैं, तो उससे भी वो permanent उसका उपाय नहीं है, permanent इलाज नहीं ह हैं उसे हमेशा आपको वह बीमारी ठीक है नहीं होने वालिया है लेकिन कैलिटी से बहुत डार्द होता है तो आज हम लोग सीखे किभारे दात के सड़ने का मूख़े कारण क्या है सबसे जो मेंल रीजन ऐनना के चबने का व क्या ने तरह कार्पोहेटरेट में तरह का हुताई ti Stop शुगर को जर्म स्काथा और सुगर को घाताया तो यंशाना करता है और हुप Jorge सिट खतरना कि हमारे दातों के वह सिट हमारे डाटों के करीब जाता है को दातों में पर दीरे-दीरे उन्सटीन में इसटेक कर arbeiten में अधेर सब्सक्राइब को जसे को हम लोग काते हैं अधे से काफित हमारी दांटों इसली ऊंद गणा करवाफोंmilli जए ज़िया जरोरी है करें ताकि हमारे दांट भी तरीके से देखभाल करें थाकि हमारे रातों में हम जो खाना घाते हैं वह हमारे दामतों के बीच में फंसा हुआ ना रहे और इस ताकि क्यावेटी की प्रॉब्लम ना ठीक है आज एक कर देट सॉल